जय शनिदेव मित्रों, हम इस वीडियो में सिर्फ तुला लग्न के जातकों के लिए अगस्त 2023 कैसा रहेगा सिर्फ उस पर चर्चा करेंगे। अगस्त के महीने में सूर्य और मंगल का बहुत ही महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन रहेगा और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इन सभी महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन का आप लोगों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सर्वप्रथम बात करते हैं आपके व्यवसाय और कैरियर संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। वर्तमान समय में सूर्य कुंडली के दशम भाव में है और सूर्य आपकी कुंडली में लाभ भाव के स्वामी हैं, जिसके कारण ये समय आपके कैरियर संबंधित कुछ नए अवसर प्रदान करेगा। ये समय आपके कैरियर संबंधित कुछ शुभ फल देता दिखाई देगा। आप यदि नौकरी ढूंढ रहे हैं तो उसमें सफलता मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। किसी प्रकार का नौकरी में बदलाव, कुछ नए अवसर आपके व्यापार संबंधित मिल सकते हैं। पिछले कुछ समय से यदि आप वाहन खरीदना चाह रहे थे, प्रॉपर्टी में निवेश करने का प्लान कर रहे थे, तो ये समय आपको कुछ सकारात्मक फल देगा। जो विद्यार्थी सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, प्रयत्न कर रहे हैं, उन्हें अत्यंत शुभ फल देखने को मिलेंगे। इस समय मंगल, बुध और शुक्र, जो कि कुंडली के दूसरे भाव के स्वामी हैं, भाग्य भाव के स्वामी और लग्नेश है, कुंडली के ग्यारहवें भाव में है, जिसके कारण ये समय आपको किसी प्रकार का अकस्मात लाभ दे सकता है। कुछ ऐसा लाभ जिसके विषय में आप पिछले कुछ समय से सोच रहे थे अथवा जिसकी कल्पना आपने ना की हो। इस समय आपकी कमाई के स्रोत बढ़ सकते हैं। इस समय जो जातक शेयर ट्रेडिंग में है उन्हें अकस्मात लाभ भी हो सकता है। जो जातक इवेंट मैनेजमेंट जैसे कार्य में है, फैशन इंडस्ट्री से जुड़े हैं, कपड़ों के व्यापार से जुड़े हैं, कॉस्मेटिक के बिजनेस से जुड़े हैं, इस प्रकार के जातकों को कुछ शुभ फल देखने को मिल सकते हैं। वर्तमान समय में शनि वक्री अवस्था में आपकी कुंडली के पंचम भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि में है। ये समय आपके मस्तिष्क में मंथन का समय रहेगा। इस समय आपके मस्तिष्क में जो कंफ्यूजन बनी हुई थी वो शनि के इस वक्री अवस्था के कारण समाप्त होती दिखाई देगी। यदि आप अपने कैरियर को लेकर कंफ्यूज थे कि क्या करना है तो ये समय आपकी कंफ्यूजन दूर करेगा और जैसे ही शनि की वक्री अवस्था समाप्त हो गई, कंफ्यूजन के बादल आपके मस्तिष्क से छट जाएंगे। ये समय और आने वाला समय आप लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण समय रहेगा। आपको आपकी नौकरी के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस करवाने में भी सक्षम रह सकता है, जिसके लाभ आपको आने वाले समय में मिलेंगे। यदि आपकी पढ़ाई को लेकर किसी प्रकार की बाधा चल रही थी तो उसमें भी आपको राहत मिलेगी। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ये समय अत्यंत शुभ फल दे सकता है। आपकी मेहनत अनुसार लाभ आपको मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। वर्तमान समय में राहु और गुरु कुंडली के सप्तम भाव में है। ये समय और आने वाला समय आपके पार्टनरशिप बिजनेस में धीरे-धीरे स्थिरता लेकर आएगा। यदि आपकी प्रवृत्ति छोटी-छोटी बात को लेकर तनाव बढ़ाने की बन गई थी तो उसमें सुधार होगा। आपके मस्तिष्क में जो उथल-पुथल बनी हुई थी वो धीरे-धीरे समाप्त होती दिखाई देगी। यदि आप अपने मित्रों के साथ अथवा अपने छोटे भाई-बहन के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें भी एक स्थिरता आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकती है। 14 अगस्त के बाद का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। इस समय सूर्य का गोचर कुंडली के 11वें भाव में होगा, मंगल का गोचर 12वें भाव में और शुक्र वक्री अवस्था में कुंडली के दशम भाव में होंगे। इस समय कुंडली में राहु, केतु, शुक्र, शनि वक्री अवस्था में है, जिसके कारण ये समय आत्ममंथन का समय रहेगा। ये समय कुछ ऐसा अवसर आपको मिलेगा, आपके मस्तिष्क में जो अस्थिरता बन गई थी अपने कैरियर को लेकर, यदि आप किसी प्रकार की उलझन में फंसे हुए थे कि क्या करना है क्या नहीं करना, तो इस समय वो उलझन के बादल दूर होंगे और आपको नई रोशनी देखने को मिलेगी। ये समय आपको विदेश संबंधित कुछ अकस्मात लाभ भी दे सकता है। इस समय लाभ भाव का स्वामी लाभ भाव में है और लग्नेश वक्री अवस्था में दशम भाव में है, जिसके कारण आपको आपकी मेहनत के अत्यंत शुभ फल मिलेंगे। यदि आपकी प्रमोशन को लेकर तनाव बना हुआ था वो दूर होगा। इस गोचर का आपके फाइनेंस पर और आपके फैमिली लाइफ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने आगे के सेक्शंस में चर्चा करेंगे। अब चर्चा करते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। 10 अगस्त का समय आपको हृदय से संबंधित अर्थात हार्ट रिलेटेड बीमारी परेशान कर सकती है। यदि आपको कोलेस्ट्रॉल रहता है तो थोड़ा सावधान रहें। 14 अगस्त के बाद का समय आपको मस्तिष्क और नसों से संबंधित कोई रोग परेशान कर सकता है। यदि आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस जैसी समस्या है, यदि आपको माइग्रेन रहता है, यदि आपको डिप्रेशन जैसी समस्या रहती है तो थोड़ा सावधान रहें। 8 से 11 अगस्त और 23 से 25 अगस्त का समय आपको पेट से संबंधित कोई समस्या बन सकती है। इस समय बाहर के भोजन अथवा अधिक मसालेदार भोजन से बचें। अब चर्चा करते हैं आपके वित्त संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। अगस्त का महीना तुला लगन के जातकों के लिए सकारात्मक समय रहेगा। ये महीना आपके वित्त संबंधित तनाव दूर होगा। ये महीना आपके वित्त संबंधित एक स्थिरता लेकर आएगा। आपके सेविंग्स में वृद्धि होगी। जो मानसिक तनाव आपके वित्त को लेकर बना हुआ था वो दूर होगा। 18 अगस्त के बाद का समय आपको स्वास्थ्य संबंधित खर्चे थोड़े बढ़ सकते हैं। इस समय व्यर्थ के खर्चों से भी आपको दूर रहना होगा। अब चर्चा करते हैं आपके प्रेम और रोमांस संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। तुला राशि के लोगों के लिए अगस्त 2023 में प्रेम राशिफल के बारे में यदि हम चर्चा करें तो इस समय शुक्र और मंगल आपके 11वें भाव में स्थित रहेंगे, जो प्रेम और संबंधों के लिए एक अच्छा संकेत है। आपको इस माह में अपने रोमांटिक संबंधों को विशेष महत्व देने की आवश्यकता रहेगी।
अगस्त 2023 के दौरान आपके राशिफल में प्रेम और संबंधों के लिए बड़े सकारात्मक बदलाव की संभावना है। यह माह आपके लिए आकर्षक और रोमांटिक संघर्षों का समय हो सकता है। आपको अपने साथी के साथ मजबूत और स्थिर संबंधों को विकसित करने का प्रयास करना होगा। यह अवसर आपको एक अधिक गहरा संबंध बनाने की अनुमति देता है और आपके प्रेमी के साथ संगीत, कला या साझा रुचियों पर ध्यान केंद्रित करने का अवसर प्रदान करेगा। इस माह के दौरान आपको संबंधों में सहयोगी और समर्थकों के रूप में एक पार्टनर की खोज करने की संभावना भी बन सकती है। यह संघर्ष मुक्ति और व्यक्तिगत विकास का समय हो सकता है। आपको अपने संबंधों को दूसरों के साथ अच्छे ढंग से समझने का प्रयास करना होगा और संभावित गलतफहमियों को सुलझाने के लिए संवाद के माध्यम से प्रयास करें। इस अवधि में आपको अपने प्रेमी के साथ समय बिताने का भी अवसर मिलेगा। आप एक दूसरे के साथ यात्राएं, उत्सव या रोमांटिक गतिविधियों का आनंद भी ले सकते हैं। अगस्त 2023 आपके लिए उत्कृष्ट प्रेम और रोमांटिक अनुभवों की संभावना लेकर आएगा। यह माह आपके प्यार और संबंधों को मजबूत करने और एक संतुष्ट और सुखी रोमांटिक जीवन का आनंद लेने का एक अच्छा समय दे सकता है। जो जातक सिंगल है वो 16 अगस्त के बाद किसी ऐसे व्यक्ति से अपने कार्यस्थान पर मिल सकते हैं, अपने ऑफिस में अथवा किसी प्रकार के ट्रैवल के दौरान, या आप कहीं पर टूर पे जा रहे हैं अपने ऑफिस के कार्य से, तो किसी प्रकार के व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है जो आपके हितों को साझा करता हो। आप प्रेम संबंध में भी पढ़ सकते हैं। अब चर्चा करते हैं आपके परिवार संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। 12 अगस्त का समय आपके वैवाहिक जीवन में स्थिरता लेकर आएगा, परंतु 12 अगस्त के बाद का समय आपके वैवाहिक जीवन में तनाव थोड़ा बढ़ा सकता है। आपके रिश्तों में खटास आ सकती है। इस समय आपके अधिक वर्कलोड के कारण आपका मानसिक तनाव बढ़ेगा, जिसका सीधा प्रभाव आपके वैवाहिक जीवन पर देखने को मिलेगा। 14 अगस्त के बाद आपके बच्चों के साथ तनाव दूर होगा। अब चर्चा करते हैं कि किस दिन किस रंग के वस्त्र धारण करने से आपको लाभ हो सकता है। 14 अगस्त के बाद आप लाल रंग के वस्त्रों को ना धारण करें। इस महीने में आप गहरे नीले, सफ़ेद और पीले रंग के वस्त्र धारण कर सकते हैं। अब चर्चा करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें अगस्त के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। आप राहु और बृहस्पति के अर्थात गुरु के बीज मंत्र का जाप आपने रोज सुबह और शाम 108 बार करना है। देखिए, राहु के बीज मंत्र का जाप आपने सूर्यास्त के बाद करना है और गुरु के बीज मंत्र का जाप आपने सुबह करना है। जरूरतमंद व्यक्ति को पीले रंग के वस्त्र आपने गुरुवार के दिन दान करने हैं। अपनी कलाई पर आपने पीला धागा बांध कर रखना है। काले तिल का दान आपने शनिवार के दिन करना है। जिन जातकों का विवाह नहीं हो पा रहा है उन्हें 13 अगस्त और 28 अगस्त को प्रदोष व्रत करना है। इस दिन आप सूर्योदय होने से पूर्व उठें, स्नान करें, शिव मंदिर जाएं, वहां बैठकर आपने 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप आपने करना है। इस दिन आप शिव चालीसा पढ़ें, छोटी कन्या को भोजन खिलाएं।
इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। विवाह आदि में जो भी अड़चने आप फेस कर रहे हैं वो आपकी दूर होती दिखाई देंगी। तो ये थे वो महत्वपूर्ण उपाय जिन्हें अगस्त के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो ये था तुला लगन के जातकों के लिए अगस्त 2023 कैसा रहेगा। शनिदेव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।